कन्नौज से BJP के लोकसभा सांसद Subrat Pathak इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बातचीत के लिए। सर, लगातार अखिलेश यादव सरकार को घेरने में जुटे हुए हैं, कह रहे हैं कि UTTAR PRADESH में कानून व्यवस्था पूरी तरह से फेल है।
UTTAR PRADESH में कानून व्यवस्था अगर पूरी तरीके से फेल है तो समाजवादी पार्टी को सड़कों को सड़कों के ऊपर आ जाना चाहिए। क्यों नहीं आ रहे हैं? देखो, वर्गलाने से काम नहीं चलेगा। इनका, इनकी जो बौखलाहट है वो साफ झलक रही है। वो बौखलाहट इस बात की है कि UTTAR PRADESH की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से मौका दिया है, इनको नकार कर, इनको दुत्कार कर। तो कुल मिलाकर UTTAR PRADESH की अगर ये चिंता नहीं करें तो अच्छा है।
एक तरफ संजय सिंह कह रहे हैं कि तालिबानी सरकार UTTAR PRADESH में है, दूसरी तरफ अखिलेश यादव कह रहे हैं कि क्या सरकार अब ललितपुर में भी बुलडोजर चलाएगी, क्योंकि यूपी के तमाम जगहों पर बुलडोजर चलाया गया है।
देखो, ये संजय सिंह जैसे लोग जिनको भगवा तालिबानी दिखता है तो इनकी बुद्धि के ऊपर पर्दा पड़ा हुआ है और पर्दा हरे रंग का है, तो सब लोग देख रहे हैं, सब लोग समझ रहे हैं। तो कुल मिलाकर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ये लोग क्या बोल रहे हैं क्या नहीं बोल रहे हैं। UTTAR PRADESH में एक राष्ट्रवादी सरकार है और जिसका मुखिया पूज्य योगी आदित्यनाथ जी हैं, और UTTAR PRADESH की सरकार संविधान से चल रही है, ना कि धर्म से। यहाँ सरकार धर्म से नहीं चलेगी जैसे पहले चलती थी, जिसकी जहाँ मर्जी होती थी नमाज पढ़ने लगेगा, जिसकी जहाँ मर्जी होगी लाउड स्पीकर बजाने लगेगा, वो सब नहीं होने वाला अब। और यही इनकी बौखलाहट साफ दिखाई पड़ रही है।
लेकिन सुब्रत जी, चंदौली जैसी घटना भी यूपी में हुई है, अभी ललितपुर में जो लड़की के साथ हुआ है, ये तमाम घटनाएं भी तो सामने आ रही हैं।
देखो, अपराध तो इंसान करता है और इंसान वो कहाँ किस कहाँ छुपा बैठा है वो कोई समझ में नहीं आ सकता। किसके किसके मन में अपराध करने की प्रवृत्ति जाग चुकी है कोई कुछ पता नहीं चलता। ये कोई थर्मामीटर नहीं है इससे कोई नाप लेगा, लेकिन जो अपराध करेगा वो भोगेगा। और ख़ासकर UTTAR PRADESH में यहाँ अपराधियों को बख्शा नहीं जाएगा, चाहे वो कोई कितना भी बड़ा हो, चाहे किसी भी पद पर बैठा हो।
बहुत शुक्रिया। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि UTTAR PRADESH में अपराधियों को बख्शा नहीं जाएगा, चाहे कोई भी व्यक्ति दोषी क्यों ना हो, सरकार उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करेगी। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं स्वाति पाठक, भारत समाचार, दिल्ली।